प्यारे बच्चों, नई NCERT बुक पर आधारित नौवीं कक्षा के गणित के फर्स्ट चैप्टर संख्या पद्धति या नंबर सिस्टम्स के फोर्थ लेक्चर में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में हम NCERT बुक के उदाहरण नंबर पाँच से लेकर आठ तक सोल्व करेंगे और इन्हीं उदाहरणों को सोल्व करते समय हम वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार के बारे में भी डिटेल से समझेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। आइए सबसे पहले उदाहरण नंबर पाँच जो हमें दिया हुआ इसे सोल्व करते हैं। उदाहरण नंबर पाँच में हमें तीन प्रमेय संख्याएँ दी हुई हैं और इन प्रमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार हमें ज्ञात करना है। तो जैसे इस तरह से जो प्रमेय संख्याएँ हमें दे रखी होती है उनका दशमलव प्रसार कैसे ज्ञात करते हैं, बहुत ही आसान तरीका है उसका, अभी समझाता हूँ आपको। कि जैसे पहली प्रमेय संख्या है हमारे पास दस बटे तीन, इसका दशमलव प्रसार लिखने के लिए हमें दस को तीन से भाग देना होगा और जो भागफल आएगा वो दशमलव के रूप में जो आएगा वही तो दशमलव प्रसार होता है। सिंपल सी बात है कि हमें क्या करना है, दस को तीन से भाग करना है, ठीक, जैसे हम छोटी क्लासेस में करते आए हैं, तीन तीन नौ, अब शेष बच गया एक। अब यहाँ पर जब दशमलव लगाएंगे तो यहाँ पर भी लगाएंगे। अब दशमलव के बाद में आप फ्री हो आगे कितनी ही जीरो यहाँ पर लगा सकते हैं, एक जीरो लगा करके एक जैसे उतारी, फिर तीन तीन नौ, फिर सेम शेष रिपीट हो गया, शेष सेम रिपीट हो गया तो आगे भागफल भी रिपीट होता जाएगा यही, ठीक है, तीन तीन नौ, ओके, फिर शेष रिपीट, फिर आगे इसी तरह से हम जीरो लगाते जाएंगे, जीरो उतारते जाएंगे और फिर वही तीन तीन नौ। अब आपको पता है कि बार बार वही शेष आ रहा है, ठीक है, तो ये कभी ख़त्म होने वाला तो है नहीं, जितनी मर्जी आगे जीरो लगा दें उतार ले, आगे इधर भी हम तीन तीन चढ़ाते जाएं तो जब ख़त्म नहीं हो सकता तो इसको हम आगे इस तरह से तीन डॉट लगा करके छोड़ देंगे। तीन डॉट लगाने का मतलब ये है कि यही चीज़ आगे तक चलती रहेगी। अब ये जो भागफल जो आया है ना, यही तो दस बटे तीन का दशमलव प्रसार है, तो इसका जो दशमलव प्रसार है तीन दशमलव तीन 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 आगे डॉट डॉट डॉट, ठीक है, ये इसका दशमलव प्रसार हो गया। अब इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं जैसे तीन दशमलव, अब ये संख्या तीन बार बार रिपीट हो रही है तो तीन के ऊपर मैं इस तरह से बार लगा देता हूँ। ये बार लगाने का मतलब ये आगे तक चलती रहेगी।
ठीक, अब जो दूसरी संख्या हमें दे रखी है सात बटे आठ, इसी तरह से हम इसका भी दशमलव प्रसार आसानी से लिख सकते हैं। सात बटे आठ के लिए हम संख्या सात को आठ से भाग देंगे, ऊपर वाली संख्या को नीचे वाली संख्या से भाग देना होता है। सात को हम आठ से भाग देंगे। तो अब देखिए कि शुरू में ही यहाँ पर अंदर कम है तो एक पॉइंट लगाना पड़ेगा हमें, तो पॉइंट हमें ऊपर भी या यहाँ पर भाग पर लगा देते हैं, एक ही बात है। ठीक है, अब आठ आठ चौंसठ और फिर छः शेष, फिर जीरो लगा करके जीरो उतार ली, आठ सात छप्पन और दस में से छः माइनस करेंगे चार, फिर जीरो लगा करके हम फिर जीरो उतारेंगे, आठ पाँच चालीस। अभी इस केस में देखिए शेष हमारे पास जीरो बच गया, शेष जीरो बच गया तो सम खत्म और दशमलव प्रसार आ गया दशमलव आठ सात पाँच। दशमलव से पहले कुछ नहीं है तो हम जीरो लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये आ जाएगा जीरो दशमलव आठ सात पाँच। ठीक, तो अभी वीडियो को स्किप मत करना, यहाँ से मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात समझाऊंगा आपको। आप ये सोच रहे होंगे कि सर बिल्कुल छोटे बच्चों वाले सम करवाने लग गए, ठीक है, लेकिन अब मैं आपको यहाँ पर ये सम और करने के बाद आपको यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन आपके साथ करूँगा मैं। अब नेक्स्ट जो हमारे पास जो संख्या है वो है एक बटे सात, एक बटे सात। यहाँ पर हमें एक को सात से भाग देना है। हमें क्या करना है, एक को सात से भाग देना है। अब यहाँ पर हमें दशमलव लगा करके जीरो लगानी पड़ेगी, तो यहाँ पर भी हम दशमलव लगा देते हैं, सात एकम सात, फिर तीन शेष बचेगा, फिर जीरो लगाया, जीरो उतारा, सात चौके अट्ठाईस, अगेन दो शेष बच गया, सात दूनी चौदह, फिर छः शेष बच गया, फिर जीरो लगाए, जीरो उतारे, सात आठ छप्पन और फिर शेष चार बचेगा, जीरो लगा करके जीरो उतार ली। और सात पाँच पैंतीस, फिर शेष पाँच बचेगा, फिर जीरो ऊपर लगाएंगे, फिर जीरो उतारेंगे। अब सात सात उनचास, सात सात उनचास। अब देखिए कि अब शेष कितना बच गया, एक बच गया। ठीक, अब जहाँ से हम चले थे ना एक से, वही शेष आ गया। तो जब शेष रिपीट हो जाए या शेष जीरो आ जाए तब आपने सम को बंद कर देना है। ठीक, क्योंकि अब आपको पता है कि शेष एक आ गया तो आगे अगर इस सम को प्रोसीड भी करेंगे, आगे बढ़ाएंगे तो भी भागफल जो है आगे एक चार दो आठ पाँच सात, एक चार दो आठ पाँच सात। तो एक बटे सात का दशमलव प्रसार हम क्या लिखेंगे, जीरो दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात। अब हमें पता है कि ये जो ब्लॉक है पूरा संख्याओं का ये रिपीट होगा, ये रिपीट होगा तो पूरे के ऊपर हम क्या करते हैं, बार लगा देते हैं। ठीक है, अब देखिए कि इस क्वेश्चन से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात निकल के सामने आ रही है कि यहाँ पर सात बटे आठ का दशमलव प्रसार देखिए कि तीन अंकों के बाद समाप्त हो गया है। ठीक है, तीन अंकों के बाद जो है यहाँ पर क्योंकि शेष जीरो आ गया तो आगे सम नहीं बढ़ेगा, यानी दशमलव प्रसार समाप्त हो गया है। इस तरह से जिन संख्याओं का दशमलव प्रसार एक अंक, दो अंक, तीन अंक या कुछ निश्चित अंकों के बाद समाप्त हो जाए, ऐसे दशमलव प्रसार को हम क्या कहते हैं, शांत दशमलव प्रसार कहते हैं। क्या कहते हैं, शांत दशमलव प्रसार। अब यहाँ पर देखिए ये दशमलव प्रसार दस बटे तीन का दशमलव प्रसार देखिए कि आगे कभी भी ख़त्म नहीं हो रहा है ये। तो इस टाइप का जो दशमलव प्रसार है उसे हम कहते हैं अशांत। अशांत अशांत के साथ साथ इसमें एक खूबी और भी है कि यहाँ पर संख्या तीन की बार बार आवृत्ति हो रही है, यानी एक अंक की बार बार आवृत्ति हो रही है। तो अशांत के साथ साथ हमें आवृत्ति भी लिखना होगा, अशांत आवृत्ति। ठीक, और यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः अंकों की बार बार आवृत्ति हो रही है। ठीक है, और है ये भी क्या, अशांत, क्योंकि ये भी आगे बढ़ता रहेगा। तो इसका दस एक बटे सात का जो दशमलव प्रसार है इसे भी हम क्या लिखेंगे, अशांत, और अंकों की आवृत्ति हो रही है तो अशांत आवृत्ति। ठीक, अगर सिर्फ अशांत लिख के छोड़ दिया तो गलत माना जाएगा आपका। ठीक है, ये अशांत आवृत्ति हम पूरा लिखेंगे इसे। ठीक, तो यहाँ से जो मैं बता रहा हूँ कि परिमेय संख्याएं जो होती है ना, उनका दो तरह का दशमलव प्रसार होता है, या तो शांत दशमलव प्रसार होता है या अशांत आवृत्ति दशमलव प्रसार होता है। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। अब हम वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात करते हैं। वास्तविक संख्याएं हमें पता है कि या तो परिमेय होती है या फिर अपरिमेय संख्याएं होती है। ठीक, अब परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार अभी हमने उदाहरण नंबर पाँच में डिस्कस किया कि परिमेय संख्याओं का जो दशमलव प्रसार है वो कैसा हो सकता है, या तो शांत होगा, कैसा होगा दशमलव प्रसार, या तो शांत या फिर अशांत आवृत्ति, या फिर अशांत आवृत्ति। ठीक, तो इसके उदाहरण मुझे देने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं बता देता हूँ कि जैसे मान लिया मैंने लिखा दो दशमलव पाँच, ये एक अंक के बाद समाप्त हो गया तो ये शांत दशमलव प्रसार है। और कहीं मैंने ये लिख दिया कि तीन दशमलव एक चार एक चार एक चार और आगे डैश डैश लगा करके छोड़ दिया, तो ये जो दशमलव प्रसार है ये अशांत आवृत्ति होगा। अब देखिए परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार में तो मेरे हिसाब से किसी भी स्टूडेंट को कोई जो है डाउट नहीं रहा है। ठीक है, यहाँ सिर्फ दो ही प्रकार का दशमलव प्रसार होता है। ठीक, अब अपरिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार की बात करते हैं। यहाँ पर मैंने दो अपरिमेय संख्याएं लिखी है, वर्गमूल दो और पाई, और इनका दशमलव प्रसार भी मैंने कुछ स्थानों तक लिख दिया है। तो कुछ दशमलव स्थानों तक देखिए मैंने वर्गमूल दो का दशमलव प्रसार लिखा। यहाँ पर चार के बाद एक आया, लेकिन आगे चार के बाद दो आ गया। ठीक, इस तरह से आप देखोगे कि कोई भी अंक जो है वो बार बार रिपीट यहाँ पर नहीं हो रहा है। ठीक, और दशमलव प्रसार कैसा है, अशांत है इसका। यहाँ पर भी क्या है, अशांत है। इस तरह से आप किसी भी अपरिमेय संख्या का दशमलव प्रसार जब भी आप लिखोगे आपको अशांत ही मिलेगा। कैसा मिलेगा, अशांत। अशांत होने के साथ साथ आपको यहाँ पर आवृत्ति भी नहीं मिलेगी। अब कई बच्चे कहते हैं सर ये चार रिपीट तो हो गया, तो अब देखिए कि चार रिपीट होने से कुछ नहीं होता, लेकिन चार के बाद जैसे ये एक आया तो आगे भी चार के बाद एक, फिर चार के बाद एक, ऐसे उसको रिपीटिशन मानेंगे, इसको हम रिपीट नहीं मानेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कोई भी एक अंक या अंकों का समूह जो है बार बार उसकी आवृत्ति नहीं होती है। तो ऐसे दशमलव प्रसार को हम क्या कहते हैं, जहाँ आवृत्ति ना हो उसे अनावृत्ति कहते हैं, अनावृत्ति। ठीक, तो अपरिमेय संख्याओं का जो दशमलव प्रसार है वो कैसा होता है, अशांत अनावृत्ति होता है। ये एकमात्र ऐसा ही इनका दशमलव प्रसार होता है अशांत का। ठीक, और परिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार ये दो तरह का होता है। ओके, इसे अच्छे से आपने याद रखना है। अभी देखिए कि उदाहरण नंबर पाँच में हमने क्या किया था कि हमें जो परिमेय संख्याएं हैं वो p बाई क्यू के रूप में दी हुई है। ठीक है, परिमेय संख्याएं जो है वो p बाई क्यू के रूप में दी हुई है और इसे हमने दशमलव के रूप में लिख दिया है। अब आगे आने वाले क्वेश्चन में जो है हमें दशमलव प्रसार दिया होगा, उससे हम p बाई क्यू के रूप में लिखेंगे। इससे पहले छोटी क्लासेस में आप शांत दशमलव प्रसार को p बाई क्यू के रूप में लिखते आ रहे हैं। ठीक है, अब हम एक बार आगे क्वेश्चन करते हैं जिसमें आपको समझ आ जाएगा कि शांत दशमलव प्रसार को आप p बाई क्यू के रूप में कैसे लिख सकते हैं और अशांत दशमलव प्रसार को p बाई क्यू के रूप में कैसे लिख सकते हैं। यहाँ देखिए हमें एक संख्या दे रखी है तीन दशमलव एक चार दो एक चार दो छः सात आठ। इस संख्या को हमें p बाई क्यू के रूप में लिखना है। ठीक, तो ये बिल्कुल सिंपल है। पहले तो बिना दशमलव के पूरे के पूरे सारे डिजिट जो है इन्हें रिपीट कर दीजिए। तीन एक चार दो छः सात आठ। ठीक, डिवाइड बाई आप क्या लिखोगे, जहाँ पे दशमलव था ना वो पोजीशन तो याद है ही नहीं, इधर से देख लीजिए। और दशमलव की जगह पर आपने एक लगाना है। आगे जितने डिजिट हैं, जितने अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, उतनी ही आपने जीरो लगा देनी है। एक दो तीन चार पाँच और छः। तो शांत, ये देखिए पी बाई क्यू का रूप हो गया। तो इस तरह से शांत दशमलव प्रसार वाली संख्याओं को आप बड़ी ही आसानी से पी बाई क्यू की फॉर्म में चेंज कर सकते हैं कि दशमलव की सीध में आपने एक लगाना है, आगे जितने अंक हैं उतने गिन के जीरो लगा दें। ठीक, तो हम इस क्वेश्चन का जवाब भी दे देते हैं। दिखाइए कि ये संख्या जो है एक परिमेय संख्या है, दूसरे शब्दों में इसे पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त कीजिए जहां पी बाई क्यू पूर्णांक हो। तो यहाँ पर इसका जो हल है वो हम ऐसे लिख के हम लिख देंगे जो कि पी बाई क्यू का रूप है, जो कि पी बाई क्यू का रूप है, जहां उसके बाद जहाँ के बाद p व क्यू पूर्णांक है और क्यू ज़ीरो नहीं है, ये चीज़ यहाँ पर आपने रिपीट कर देनी है। ठीक, यही इसका आंसर है। अब देखिए कि शांत दशमलव प्रसार वाली कोई भी संख्या आपके सामने आ जाए उसको आप पी बाई क्यू के रूप में लिख ही दोगे, लेकिन अगर अशांत दशमलव प्रसार वाली आ जाए, जैसे तीन दशमलव तीन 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 डॉट डॉट डॉट, अगर इसको पी बाई क्यू के रूप में अगर इस मेथड से लिखना चाहोगे तो नहीं होगी ये, क्योंकि मान लीजिए यहाँ पर आपने एक लगा दिया, आगे जीरो डॉट डॉट छोड़ के थोड़े ना लगाओगे। ठीक है, तो इसके लिए हमारे पास थोड़ा सा अलग मेथड है, अभी समझाता हूँ, बहुत ही आसान मेथड है। अब यहाँ देखिए कि जो दी गई संख्या है वो क्या है, जीरो दशमलव तीन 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 और आगे डॉट डॉट लगा करके छोड़ दिया हमने। इस संख्या को पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त करना है। तो देखिए ऐसे संख्याओं को पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त करने के लिए सबसे पहला जो स्टेप है वो दी गई संख्या को हम x के बराबर मानते हैं। माना x बराबर ये, देखिए इसका हल हम लिख देते हैं। ठीक, पहले स्टेप में इसको x के बराबर मान लें। उसके बाद यहाँ पर चेक करें कि कितने अंक रिपीट हो रहे हैं। यहाँ पर सिर्फ इकलौता अंक बार बार रिपीट हो रहा है। अगर एक अंक रिपीट होता ना, सिर्फ एक अंक रिपीट होता हो, तो इस समीकरण को दोनों तरफ आप 10 से गुणा करेंगे। ठीक, अगर दो अंक रिपीट होते हो, जैसे मान लिया दो सात दो सात कुछ इस तरह से रिपीट होते हो, दो अंक अगर रिपीट होते हो तो दोनों तरफ सौ से गुणा करेंगे। तीन अंक रिपीट होते हो तो दोनों तरफ एक हज़ार से गुणा करेंगे। जितने अंक रिपीट होते हैं उतने ही जीरो वाला अंक जो आपने ये यहाँ पर दोनों तरफ मल्टीप्लाई करने, कैसे मल्टीप्लाई करने समझाता हूँ। इसे हम समीकरण एक मान लेंगे। तो पहला स्टेप आपको अच्छे से आ गया कि जिस संख्या को p बाई क्यू के रूप में बदलना है उसे x के बराबर मानेंगे और इसे समीकरण एक का नाम दे देंगे। अब दोनों तरफ कितने से गुणा करनी है वो यहाँ पर देख लेंगे आप हम कि कितने अंक रिपीट हो रहे हैं, या एक अंक रिपीट हो रहा था दोनों तरफ दस से गुणा करने पर, दोनों तरफ दस से गुणा करने पर।
दोनों तरफ दस से गुणा करने पर क्या आएगा, लेफ्ट हैंड साइड में दस एक्स आ जाएगा, राइट हैंड साइड में दस से गुणा करेंगे तो ये दशमलव एक स्थान ऊपर से जंप ले जाएगा, ये आ जाएगा तीन दशमलव तीन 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 डॉट डॉट डॉट। आप कहोगे सर कि ये तो पॉइंट एक आगे लगा, यहाँ पर तो तीन ही दिए हैं, यहाँ पे आपने चार लगा दिए। अब देखिए ये इन्फिनिटी तक चल रहा है, अगर एक आधा फालतू भी लगा देंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहाँ मैंने जानबूझ के लगाए, क्यों लगाई अभी देखिए। यहाँ ये दूसरा स्टेप कंप्लीट हो गया। अब तीसरे स्टेप में हम क्या करेंगे कि दूसरे समीकरण में से पहला घटा देंगे। समीकरण, समीकरण दो में से एक घटाने पर, दो में से एक घटाने पर क्या आएगा कि लेफ्ट हैंड साइड में तो दस एक्स में से एक एक्स माइनस होगा, नौ एक्स आ जाएगा। राइट हैंड साइड वाला मैं एक बार यहाँ ऊपर नीचे लिख करके आपको घटा के दिखा देता हूँ। दो में से एक घटाना है तो ये दो की राइट हैंड साइड होगी, एक की राइट हैंड साइड में है तीन दशमलव तीन दशमलव तीन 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 एंड सो ऑन। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है कि माइनस करेंगे ना हम तो ये तो सारे कैंसिल आउट हो जाएंगे, point zero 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 and so on बचेगा एक, ये तीन बचेगा, यानी तीन पॉइंट जीरो जीरो समथिंग, तो जीरो ये आ गया तीन। तो नौ एक्स बराबर क्या आएगा तीन, तो एक्स बराबर आ जाएगा तीन बटे नौ। ठीक, यहाँ पर या लगा दें या फिर इस टाइप वाला निशान लगा दें। अब तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, इसका मतलब x बराबर एक बटे तीन, ये आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से जो अशांत आवर्ती दशमलव प्रसार वाली जो संख्याएं हैं उनको आप आसानी से पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। सिंपल से स्टेप्स हैं। सबसे पहले स्टेप में दी गई संख्या को हम x के बराबर मानते हैं। उसके बाद ये मैंने आपको बता दिया कि दोनों तरफ दस से गुणा करोगे, सौ से करोगे, हज़ार से करोगे, वो आप यहाँ पर देख लेना कितने अंक रिपीट होते हैं, उस हिसाब से गुणा करनी है। उसके बाद दूसरे समीकरण में से पहला माइनस करना है और वहाँ से फिर x की वैल्यू निकालनी है। जो x की वैल्यू आएगी वही तो p बाई क्यू का रूप होगा। अब कोई बच्चा कहे कि सर ये आंसर सही है क्या, तो हम क्या करेंगे, सही गलत को चेक करने के लिए एक को तीन से भाग करके देख लेंगे। आप देखोगे इसका दशमलव प्रसार यही तो आएगा जीरो दशमलव तीन तीन, आप ऐसा करके देख लें, ठीक है।
अब आइए इन्हीं लाइनों पर हमारा आठवां क्वेश्चन है कि दिखाइए कि एक दशमलव दो सात दो सात दो सात एंड सो ऑन को पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। ये दो सात के ऊपर यहाँ बार है, जहाँ पी व क्यू पूर्णांक है और क्यू बराबर जीरो नहीं है। तो पिछले क्वेश्चन की तरह से ही यहाँ पर हम जो दी गई संख्या उसे x मानेंगे, माना x बराबर एक दशमलव दो सात दो सात दो सात एंड सो ऑन। ठीक, अब कितने अंक रिपीट हो रहे हैं? दो अंक रिपीट हो रहे हैं तो दोनों तरफ कितने से गुणा करेंगे? सौ से गुणा करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे दोनों तरफ, दोनों तरफ सौ से गुणा करने पर, दोनों तरफ सौ से गुणा करने पर क्या आएगा? लेफ्ट हैंड साइड में तो सौ एक्स हो जाएगा और राइट हैंड साइड में जैसे सौ से गुणा करेंगे, सौ में कितनी जीरो होती है? दो जीरो होती है ना, तो दशमलव दो अंकों के ऊपर से जंप ले जाएगा। एक यहाँ था ना, अब दो और सात के ऊपर से जंप ले जाएगा, यहाँ आ जाएगा। अब ये आगे दो सात दो सात, एक बार और रिपीट कर देता हूँ मैं, दो सात, ठीक है। और ये मैंने आपको बताया था कि एक बार फालतू लिखने का कोई फर्क यहाँ नहीं पड़ेगा क्योंकि ये तो अनंत तक चलना होता है। ठीक, इसे हमने समीकरण दो मान लिया सौ से गुणा करने के पश्चात। अब तीसरे स्टेप में क्या करना होता है, हमें दूसरे समीकरण में से पहला माइनस करना होता है। समीकरण दो में से एक घटाने पर, दो में से एक घटाने पर क्या आएगा? इधर तो सौ एक्स में से एक एक्स माइनस होगा, निन्यानवे एक्स आ गया। यहाँ देखिए एक सौ सत्ताईस दशमलव दो सात दो सात दो सात में से एक दशमलव दो सात दो सात दो सात ये माइनस करना आपने, तो ये तो सारा आगे दशमलव के बाद जीरो जीरो आती रहेगी इधर तो, और यहाँ बचेगा एक सौ छब्बीस। तो निन्यानवे एक्स बराबर एक सौ छब्बीस, एक्स बराबर एक सौ छब्बीस बटे निन्यानवे।
ठीक, तो ये पी बाई क्यू का रूप हो गया। अब हम ये देखते हैं कि एक और दो तीन और छः नौ, अंकों का जोड़ नौ है तो ये नौ से भाग होता है, ये भी नौ से कट हो जाएगा। तो नौ पे एक बार कट कर देते हैं हम इसको, नौ एकम नौ, बारह में से नौ माइनस तीन छत्तीस, नौ चौके छत्तीस, ये नौ एकम नौ, नौ एकम नौ, चौदह बटे ग्यारह। ठीक है, ये आंसर आ गया इसका। ओके, तो प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ कि आज का लेक्चर आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर समझ आया हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें, अपने दोस्तों को भी बताएं इसके बारे में। ठीक है, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you, have a nice day.